एंड पर बल्लेबाज ANAND SAKPAL और महेश पांगारी ये जोड़ी। अच्छे एक्शन के साथ स्लाइस किया था, सुई में से धागा पिरोया गेंद डीप थर्ड मैन और डीप गली के बीच में से मानवंदना देता हुआ भास्कर दादा पार्टी इनके बैनर को। डीजे चार रन। ये बहुत ही मशहूर गाना तम्मा तम्मा संजय दत्त का, और अब फिल्माया गया था वरुण धवन और आलिया भट्ट के ऊपर। अमित आवास्कर को देखिए, बिल्कुल मिड ऑन पर फील्डिंग कर रहे हैं, आज भी संजय दत्त की तरह तंदुरुस्त। इस बार घूम कर खेलने का प्रयास किया था, जरूर गेंद बिल्कुल स्लॉट में आकर गिरी थी। तम्मा तम्मा लोगे, लेकिन यहाँ पर अगर कोई तम्मा देगा तो कोई भी जरूर लेगा, लेकिन सबकी यही चाह है कि SUDHAGAD PREMIER LEAGUE को हमको जीतना है। ये दसवां पर्व है, इसके आगे हमें कुछ करे ना करे, लेकिन ये सीजन हमें जीतना है। इस बार सामने की तरफ एक्स्ट्रा कवर को चीरता हुआ ये शानदार सजीला टेनिस क्रिकेट का स्ट्रोक, इस बार शानदार चौका, एसपीएल चौका। Shot into the square leg, backward square leg. So effective and nicely fielding fielder name Mihir Amruskar. बिल्कुल, this is a key player for his team. A very good effort in fielding because Jonty Rhodes said every fielder said one runs and, uh, two जो खराब की गेंदें आती है उनके ऊपर जो सिक्सर लगता है उसकी भरपाई आप कर सकते हैं। तो every and each fielder are equal for the fielding side. Sandy बिल्कुल, अ, परिवर्तन करते हुए फील्डिंग में दो खिलाड़ी दायरे के बाहर डीप में हमें नजर आते हुए। इस बार जड़ में गेंद, जड़ भी दिया और पड़ भी दिया, एक्स्ट्रा कवर पर गेंद सीधी गोली की रफ्तार से जाती हुई, लेकिन उतनी बढ़िया फील्डिंग वहां पर। I think Salil Sheikh ना, सलीम, अ, सली, अ, समीर शेख काफी अच्छे स्कोरर है, लेकिन दो रन पूरे करते हुए दोनों ही बल्लेबाज तेज कदमों के साथ, और इसी के साथ पहले ओवर की यहां पर समाप्ति होती हुई। पहली ओवर फेंकी धीरज गुप्ता ने, एक युवा गेंदबाज के ऊपर आक्रमण किया था ANAND SAKPAL ने, दो चौके उन्होंने लगाए और कुल मिलाकर ANAND SAKPAL अपने निजी नौ रनों पर पहुंचे और महेश पांगारे उनका साथ देते हुए तीन रनों पर। अब बारह रन बने हैं, साठ रनों की चुनौती, यानी अगर यहां से देखें तो अड़तालीस रनों की जरूरत होगी अठारह गेंदों पर।
कसं लिहायचं? दुसऱ्या इनिंगला अठरा अठ्ठेचाळीस.
अठारह गेंदों पर 48 रनों की जरूरत है। कई लोगों को कुछ ना कुछ हर रोज सीखने को मिलता है। ये देखिए जूनियर एसपीएल के किंग, जूनियर एसपीएल के किंग सिद्धू आवास्कर हमें नजर आते हुए कई युवाओं ने यहां पर प्रभावित किया है।
अमृतसर.
Second over in progress, Mihir Amroskar on bowling mark. 18 balls and 48 runs needed for win.
Parth इलेव्हनची बॅटिंग आहे का आता?
For Parth 11, 18 balls and 48 runs needed for win. Amit Avaskar, every and each ball changing her fielding side because he knows, uh, what important match in the first stage earlier of day, because, uh, 11:25 p.m. and this is a second match in SPL season 10. Striker end, ANAND SAKPAL playing very nicely role for his team. Anand on 9 runs and score moves up to 12 without loss. This time pulled away, but a cheeky nozzle shot to the leg slip, and, uh, there was a big, uh, big biggie of WWE Siddhesh Avaskar fielding by only 1 runs, uh, giving by the batsman. So score moves up to 13 without loss. 13 साल की उम्र में ही मार्टिन गप्टिल की दो उंगलियां कट चुकी थी, लेकिन 13 तारीख को ही एक दिवसीय पहला मुकाबला खेला गया था 1971 में। 13 तारीख थी, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच वो मुकाबला रहा था। वो मुकाबला भी ऑस्ट्रेलिया ने जीता था, टेस्ट मुकाबला में भी ऑस्ट्रेलिया ने जीता था। दाहिने हाथ से राउंड विकेट कट करने का प्रयास, बाहर की तरफ गेंद कटती हुई मिहिर अमृतसर अपने अनुभव का इस्तेमाल करते हुए बाहर की तरफ गेंदों को निकाल रहे हैं और पीछा किया है महेश पांगारे ने। पीछा करना होगा। केतन पोपट की अच्छी विकेट कीपिंग हमें नजर आती हुई। शॉर्ट थर्ड मैन, शॉर्ट गली, पॉइंट पर एक खिलाड़ी तैनात रखा है, एक कवर पॉइंट, एक डीप एक्स्ट्रा कवर पर कोई खिलाड़ी नहीं, लॉन्ग ऑफ पर है, लॉन्ग ऑन और मिड विकेट। एक खिलाड़ी बैकवर्ड स्क्वायर लेग पर, एक शॉर्ट फाइन लेग। आगे निकलकर डांसिंग डाउन द ट्रैक, लेकिन कवर्स को भेज नहीं पाए। दायरे के अंदर कवर पॉइंट पर बढ़िया फील्डिंग, फील्डर का नाम आई थिंक किरण आवास्कर वहां पर थे और उन्होंने कोई गलती नहीं की। पहला विकेट महेश पांगारे के रूप में मैदान से बाहर जाता हुआ। डीजे।
धन्यवाद। सुधागढ़ सामाजिक सांस्कृतिक मित्र मंडल का जितना भी हम कौड़ कौतुक करें उतना ही कम है, क्योंकि देखिए दोस्तों, लोगों की कमियां निकालना बहुत ही आसान है, लेकिन सबको लेकर SUDHAGAD PREMIER LEAGUE को बनाना बहुत ही मुश्किल है। वही कहा रुपेश गायकवाड़ ने, क्योंकि सर इतने बड़े मंच पर हमें खेलने को मौका एसपीएल कमेटी देती है, यही हमारे लिए बड़ा है। और इसीलिए हर एक गांव से, परली से लेकर, अ, कानिवली, जांभूळपाड़ा से लेकर वराड़, सभी लोग यहाँ पर आते हैं अपने टीम को सपोर्ट करने के लिए। मिहिर अमरुस्कर पहली गेंद पर उड़ाने का प्रयास जरूर किया था, लेकिन, अ, what a catch Sameer carbon कमाल, कैच ऑफ the match. पहली गेंद पर चलता किया बल्लेबाज अनिकेत साळुंके को, शून्य का चश्मा।
काय बोलतात? डोंगरपट्टीचं नाव घेऊ रे, पण एका फ्लो मध्ये आला पाहिजे आणि अंपायर पर इशारा करतो ना, आपला लक्ष पाहिजे.
धन्यवाद। महागांव के डोंगरपट्टी से लेकर अगर हम देखें तो ताड़गांव है, महागांव है, उसी के साथ चेरफड़वाड़ी है, दुधानेवाड़ी है, शीर्षेवाड़ी है। अ, यहाँ से कई खिलाड़ियों को आज इस मंच पर खेलने का मौका मंगेश भाई श-, चव्हाण इनके माध्यम से मिला। और क्या चढ़ाव, रुपेश भाई आप भी थे ऑक्शन में, क्या हैट्रिक बॉल पर अब मिहिर अमरुस्कर, क्या हैट्रिक होगी स्ट्राइकर एंड पर? आनंद, ये हैट्रिक नहीं होने देंगे मुझे लगता है। मैंने कहा ये हैट्रिक नहीं होने देंगे, ये हमारा तजुर्बा है। गेंद को फेंक दिया था मिड विकेट के फील्डर के ऊपर से, दर्शक बने फील्डर, फील्डर बने दर्शक। ये आया एसपीएल सिक्सर। धन्यवाद। उन्नीस है स्कोर बोर्ड पर, एकोणीस धावा, 19 लॉस ऑफ 2 विकेट्स। इस बार फुल टॉस कर बैठे, जड़ भी दिया और पड़ भी दिया। किरण के ऊपर से गेंद बैनर को लगती हुई नागेश भाई देशमुख इनके, और शानदार लगातार दूसरा सिक्सर इस ओवर का। धन्यवाद। चलिए, आपको टीम मीटिंग नहीं करनी है, ध्यान में रखना है। अमित आवास्कर, सिद्धू आवास्कर, किरण आवास्कर, सैंडी, आपको मैं यही न्योता देना चाहूंगा कि जल्दी जल्द आपको फील्डिंग सजाने। उमेश जी साळुंके यहाँ पर आते हुए, उमेश भाई खंडागले साळुंके नहीं है, उनके बगल में है सर, उसलिए थोड़ा सा गलती हुई। उमेश का चेहरा कौन भूल सकता है? वो हाफ़ शर्ट वो पहनते हैं, अपने डोले शोले दिखाते हैं और इम्प्रेस करते हैं हर एक को। दो ओवर का खेल समाप्त। दो ओवर के खेल के बाद अगर हम देखें तो रन बने हैं ट्वेंटी फाइव पच्चीस। पच्चीस जून उन्नीस सौ तिरासी भारत ने विश्व कप जीता और 25 जून 1932 कर्नल सी के नायडू के नेतृत्व में भारत ने पहला टेस्ट मुकाबला खेला। लेकिन यहाँ पर टेस्ट भी है, बेस्ट भी है। ऐसा कहा जाता है ना, टेस्ट में बेस्ट मम्मी और एवरेस्ट सहयोग, वैसे ही टेस्ट में बेस्ट क्रिकेट एसपीएल का ये 25 रन बने हैं। अभी 35 रनों की जरूरत। अच्छी बात लाई है आपने, क्योंकि मैं जब भी कैलकुलेटर लेता हूँ मेरा बच्चा तोड़ देता है, लेकिन इस साल मैं कैलकुलेटर नहीं इस्तेमाल करता क्योंकि स्कोरर वो काम करते हैं। लेकिन हमारे स्कोरर नए हैं, नवा है पण छावा है नाव, वैभव पूरा नाम वैभव फापाड़े यहाँ पर स्कोरिंग का काम करते हैं। हमारे साथ सुयोग गायकवाड़ और एक वरिष्ठ समालोचक केतन जी पाटिल तैयार। इन एट नंबर पांच नए पर चार ANAND SAKPAL और रुपेश खंडागले ये बल्लेबाज मैदान की ओर अग्रसर होते हुए रुपेश खंडागले सामना करेंगे एक युवा गेंदबाज सिद्धू आवास्कर का। सिद्धू आवास्कर ये अगर विकेट हैट्रिक लेते हैं तो पांच सौ रुपए का कैश प्राइज दिया जाएगा। जैन शेठ आवास्कर इनके माध्यम से। सिद्धू आवास्कर, सिद्धू किसका है तुमको इंतजार, मैं हूं ना। सुधागढ़ का रघु परदेसी पहली गेंद, I think no का इशारा आया है या नहीं? नहीं तो यहां से जोर का कैसा आवाज है नो का? रघु परदेसी ऑफ सुधागढ़ ऐसा कहा जाता है। एक ही रन पहली गेंद पर आती हुई। केतन पोपट को पता है कि गेंदें कहां पर आने वाली है, इसने डीप गली और डीप थर्ड मैन पर एक खिलाड़ी उन्होंने तैनात किया है। ये अच्छी मैं कहूंगा कॉम्बिनेशन उनकी टीम द्वारा। कप्तान है I think Sandy या अमित आवास्कर। 26 रन बने हैं, 26। भारत का गणतंत्र दिवस 26 और 26 तारीख को जन्मदिन है एक ऐसे खिलाड़ी का। चलिए सिद्धू आवास्कर 80 ओवर फेंकने हैं, आपको टीम मीटिंग नहीं लेनी है, लेकिन ऐसा नहीं है, थोड़ा सा तो वक्त हमें भी खिलाड़ियों को देना होगा, क्योंकि वो चर्चा नहीं करेंगे तो पर्चा कैसे भरेंगे नगर पंचायत पाली का। 8 मार्च को एक बड़ा आयोजन भी है, उसी के साथ साथ परसों पाली नगर पंचायत के कई विधायक यहाँ पर आने वाले हैं, पार्षद आने वाले हैं। तैयार स्ट्राइक रेंज पर I think ANAND SAKPAL, जो कि कुल मिलाकर अगर खेलते देखें तो 22 रनों पर अपने निजी खेल रहे हैं। थोड़ा स्पीड अप करना होगा। सिद्धू आवास्कर इतने मोटे हैं कि वो स्पीड अप ज्यादा नहीं कर पाएंगे। रघु परदेशी की पहली गेंद स्विच हिट किया, बैकवर्ड पॉइंट के ऊपर से गेंद, नो बॉल और प्लस छह। ये वेस्ट हाई का नो बॉल है, फ्री हिट होगा ये 7 रन। डीजे
कॅल्क्युलेशन कर. साठ प्लस किती आल्या? सात लिहिलेस ना सात धावा सात लिहिलेस ना म्हणजे त्रेचाळीस तेहतीस झाले का तेहतीस झाल्या
धन्यवाद। तैतीस रन बने चलिए फील्डिंग सजाइए। नो बॉल है, फ्री हिट भी है। ये तो आम के आम और गुठलियों के भी दाम। अमेजॉन पर अगर कोई चीज आपको फ्री में दिखाई देती है तो आप बगैर सोचे फ्री को लेना चाहते हैं। वैसे ये बल्लेबाज करेगा, फ्री हिट का इस्तेमाल फायदा ले पाएगा क्या नहीं। स्कोर 33 रन और 27 रनों की अब भी जरूरत है जीतने के लिए। सिद्धेश शावास्कर 130। रघु परदेशी इस बार कवर्स के ऊपर से मारने का प्रयास, एक्स्ट्रा कवर पर कोई खिलाड़ी नहीं था। आईवा कैच लेने का जरूर मौका था, लेकिन लगातार का ये शानदार छक्का, रघु परदेशी इनकी कटाई। धन्यवाद। आक्रमण किया है सिद्धू आवास्कर के ऊपर, नक्शा ही बदल दिया है। प्याज, टमाटर, मूली, गाजर की तरह आज सिद्धू आवास्कर की पिटाई हो रही है। सिद्धू आवास्कर का सामना अमेरिका से भी लोग देख रहे हैं। ये फिर से स्विच हिट, कमाल का स्ट्रोक, ये ये क्रिकेट की नजाकत ANAND SAKPAL के द्वारा शानदार चार रन। डीजे हेलो, त्रेचाळीस धावा, सत्रह धावांची आवश्यकता, 43 ऑन बोर्ड। गाने को भी बजाना ही चाहिए। मुझे पता है कि आपका स्कोर के ऊपर ध्यान है, लेकिन डीजे को भी बुलाया है, गाना भी बनाया है। तो केतन भाई, भारतीय जनता पार्टी सुधागड तालुका के एक ऐसे डैशिंग व्यक्तिमत्व हमारे आदरणीय अन्ना यानी कि रवि शेठ देश पाटिल, इनके बहुत ही निकटवर्ती, उनका बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज आने वाले अन्ना तो अच्छी बात है हमारा भी। पेण रोहा सुधागढ़ के कार्य विघातक आमदार तैयार। सिद्धू आवास्कर ने ज्यादा वक्त लिया है इस ओवर के लिए। इस बार जड़ में गेंद, लेकिन ऑन ड्राइव किया था गेंद वाइडिश लॉन्ग ऑन पर एक रन, एक का किया फायदा, दूसरे में किया तब्दील और दो रन। और इसी के साथ साठ रन। देखिए सुयोग, साठ रन ऐसा लग रहा था कि बहुत होंगे, लेकिन सिद्धू आवास्कर की इतनी पिटाई हुई कि जो हवा का गुब्बारा होता है वही फोड़ दिया है रुपेश। स्कोर आगे बढ़ता हुआ 45 पर, 45 जर्सी नंबर हमारे कैप्टन का। इस बार अच्छी गेंद थी, ये देखिए अपना गुस्सा निकालते हुए। इसीलिए हम कहते हैं कि कमेंटेटर का काम भी यही है कि वो तारीफ भी करे और आलोचना भी करे। अच्छी वापसी की है, 45 रन बने हैं, अब भी यहां से 15 रनों की जरूरत है। मैच अंतिम गेंद तक जाएगा। सिद्धू आवास्कर की इस ओवर की अंतिम गेंद, ये अगर डॉट आती है तो मजा आएगा।
और ये वाइड आता हुआ, धूम्रपान ना करे ना करने दे, सेहत के लिए हानिकारक। वैसे ही वाइड ना करे ना करने दे, स्कोर बोर्ड के लिए हानिकारक। वाइड आता हुआ अंपायर ने दिया है वाइड। अंपायर भी बहुत कड़ी धूप में मेहनत कर रहे हैं भाई। Umpire is the best जज ऑन ग्राउंड ऐसा कहा जाता है। लगातार की दूसरी वाइड। अब यहां से मैच मुश्किल में पड़ता हुआ गेंदबाजी करने वाली टीम वरद विनायक इलेवन का, क्योंकि स्कोर अब आगे बढ़ता हुआ सत्तावन, तेरह रनों की जरूरत। अमित भाई फोर्टी सेवन, तेरह रनों की अब यहां से जरूरत होगी। ये लेग ब्रेक, लेकिन छह नो डाउट, ये पक्का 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 ये लगा पार्थ इलेवन के बल्लेबाज द्वारा शानदार छक्का। डीजे बॉल दीजिए। हेलो वाटर बॉय कहाँ है? चलिए तीन ओवर का खेल हो चुका है तो ड्रिंक्स ब्रेक जरूर बनेगा। अपने निजी छियालीस रनों पर खेल रहे तालिया, अर्धशतक हो ना हो, कल हो ना हो, लेकिन क्या शानदार बल्लेबाजी ANAND SAKPAL द्वारा छियालीस रनों पर नाबाद खेल रहे हैं। उसमें पांच छक्के तीन चौके शामिल है। पानी जाना चाहिए, बोला है, बोला हमने रोशन भाई जाइए, कौन तो जाइए, जितना कमी तिथं रोशन वालगुड़े। बलराम भाई को क्या आप मल रहे हैं, आपको मलना नहीं है, आपको जलना है दिए की तरह, आपको जलना है तोप की तरह। आपकी मूछें मुझे एलिस्टर कुक की याद देती है, इसीलिए मैंने आपका नाम रखा है परली के एलिस्टर कुक। अ, मात्र अगर यहाँ से मैच को देखें, चौपन धावा ना, 54, यानी कि मात्र छह रनों की जरूरत। केतन जी देखिए मैच कहाँ था कहां पर बना, इसीलिए क्रिकेट में प्रेडिक्शन है फेल, क्योंकि क्रिकेट है अनिश्चितताओं से भरा हुआ खेल। इस एसपीएल ने क्या दिया है हमें, 27 रन आए हैं, कमर तोड़ दी है गेंदबाज सिद्धू आवास्कर की। हालांकि सिद्धू आवास्कर मेरा फेवरेट प्लेयर है, अगर मेरा मानना है तो मेरा एक बहुत बड़ा दोस्त है, बहुत अच्छा मित्र है, लेकिन आज उन्होंने गेंदबाजी बहुत ही खराब की है। 27 रन आए तीसरे ओवर में, पहले ओवर में 12 रन आए, दूसरे ओवर में 13 रन आए, और अब अंतिम ओवर किस गेंदबाज का इस्तेमाल किया जाएगा, किस गेंदबाज के ऊपर भरोसा रहेगा। छह गेंदों पर कंपलसरी चेसिंग है, छह गेंदों पर छह रनों की जरूरत। अभी अभी जो धावीर महाराज चषक डेढ़ लाख की इनामी ट्रॉफी हुई उसमें जीत मिली थी योगेश पेंडकर के नेतृत्व में खेलने वाली अफजल इलेवन महाड़ को, और रोट टीम ने रनरअप का पिंगल सही, वाईसीसी पिंगल सही ने रनरअप की ट्रॉफी जीती। लेकिन एसपीएल जो कि अंतिम दिन होगा 27 तारीख को, उस दिन मनसे ट्रॉफी का भी फाइनल मुकाबला है। मनसे आमदार चषक जो कि नागोठणे में खेलने वाला है।
लेकिन अब छह गेंदे, छह रनों की ज़रूरत। कौन जीतेगा एसपीएल का ये दसवां पर्व? सतीश शेठ देसाई, इनका बड़ा योगदान रहा है, इनको कौन भूल सकता है? हमेशा हंस, हंसमुख रहते हैं और कमेटी के पीछे एक आधार स्तंभ की तरह खड़े रहते हैं। गेंदबाजी मार्ग पर हेमंत, पूरा नाम
डॉक्टरच्या टीममध्ये आहेस काय? मी बोललो दुसरा.
स्ट्राइक रेंज पर तैयार बल्लेबाजी के लिए रुपेश खंडागले निजी एक रनों पर खेल रहे हैं और उनको अब क्या करना है? उनको अब सिर्फ़ स्ट्राइक को रोटेट करना है और अमित आवास्कर को क्या करना है कि सिंगल को रोकना है। अच्छी गेंद, पाँच गेंदे, छह रनों की ज़रूरत। अब मैच में आएगा मज़ा। सुबह की, रोशन जी, सुबह की चाय में अगर शक्कर ना हो तो मज़ा नहीं आता और मैच में टक्कर ना हो तो मज़ा नहीं आता। मैच कांटे वाली होनी चाहिए। दूर से पेंट से कमेंटेटर को क्यों बुलाया है कि मैच कड़े हो और ये एसपीएल बड़े हो, खिलाड़ी बड़े हो एसपीएल में। ओहो, यहाँ से मैच ने सोनाली बेंद्रे की कमर की तरह करवट बदली है, उर्मिला मातोंडकर की तरह यहाँ पर करवट बदली है, माधुरी दीक्षित की तरह धक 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 कर रहा है ये मैच। चार गेंदे कंपलसरी छह रन की ज़रूरत। केतन पोपट, क्या आप कैसी फील्डिंग सजाएँगे? आदरणीय हमारे सौरभ यादव, इनके पिताश्री भी बड़ी मेहनत कर रहे सिद्धेश्वर में जब भी मुकाबले होते हैं
चार रन झाले परत झाले बेस्ट
तो हमारा खाना तो उन्हीं के घर में होता है।
रन पण गेला असता. नाही तो आला असता त्याला दिला
अंपायर जी, ये आउट है, रन आउट। अगर ये मुकाबला ये गेंदबाज जिता कर देता है तो आदरणीय या यादव मंडप डेकोरेटर्स के ओनर, प्लीज़ एक मिनट, हम रिव्यू अंपायर ही ले सकते हैं, ये हमने कहा है। वेस्ट हाई और रनआउट का रिव्यू लिया जाएगा, एलबीडब्ल्यू कैच आउट का रिव्यू नहीं दिया जाएगा।
काल एज होती मला नाही बोलले तर मी गप्पच
नहीं, ये एज यहाँ पर अल्ट्रा एज है ही नहीं है।
नाही नाही
हेलो, ये एक रन अंपायर, एक रन, ओके। अब यहाँ से केतन पोपट ने हमें इशारा किया कि सर प्रेडिक्शन बताइए। अब गेंदे बची है तीन और पाँच रनों की कंपलसरी ज़रूरत। यह मुकाबला जिताते थे यादव मंडप डेकोरेटर्स की ओर से पांच सौ एक रुपए का इनाम गेंदबाज को, लेकिन ये छह नो डाउट सामने की तरफ़ स्लॉट में गेंद और भेज दिया पार्किंग प्लॉट में गेंद। अर्धशतक बनाए हैं, आपकी बैट ऊपर कीजिए और मैन ऑफ़ the match लेने के लिए वैसे ही आइए आइए तो आइए टॉस बॉक्स में मैं आमंत्रण करना चाहूँगा।
तो स्टंप उचलायचा आहे. बॉल डॉट. आउट पण नाही आणि काय नाही, तो परत त्याला खाली जावं लागेल. बॉल डॉट आहे.